किसान भाई और बहनों, राम राम। Dr R K Saini के यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम नरमा कपास की गुलाबी सुंडी के बारे में चर्चा करेंगे। मैंने चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के अपने सेवा काल में इस कीट पर काम करने का मौका मिला। मेरा विचार बना कि इस कीट के बारे में विस्तार से जानकारी अपने किसानों को दी जाए। तो आगे बिना समय गंवाए आओ आगे इस कीट के बारे में वीडियो देखते हैं। बीटी कपास के आने से पहले नरमा कपास को गुलाबी सुंडी, चितकबरी सुंडी, अमेरिकन सुंडी तथा तंबाकू सुंडी बहुत नुकसान पहुंचाती थी। लगभग 20 साल पहले बीटी कपास का प्रवेश होने से किसानों को इन सुंडियों से छुटकारा मिल गया, परंतु अब लगता है कि गुलाबी सुंडी ने बीटी कपास की कीट रोधी ताकत को हरा दिया है और पिछले दो तीन सालों में इसका प्रकोप नरमा कपास पर देखा गया है। इसलिए गुलाबी सुंडी के बारे में सही जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। वीडियो लंबी ना हो इसके लिए जानकारी को दो भागों में बांटा गया है। वीडियो के पहले भाग में गुलाबी सुंडी के जीवन चक्र के बारे में तथा दूसरे भाग में इसकी रोकथाम के बारे में चर्चा की जाएगी। परंतु इससे पहले कि मैं गुलाबी सुंडी के बारे में चर्चा शुरू करूं, तितली में पतंगों के जीवन की अवस्थाओं के बारे में बताना चाहूंगा। इनके जीवन की चार अवस्थाएं होती हैं। पहली अवस्था अंडा, ये देखिए गुलाबी सुंडी के अंडे। दूसरी अवस्था larva अथवा सुंडी, ये गुलाबी सुंडी है देखिए। तीसरी अवस्था pupa, ये सुंडी pupa बना लेती है बाद में। और चौथी अवस्था प्रौढ़ अथवा वयस्क, ये देखिए Pink Bollworm का adult. पतंगों तथा तितलियों में दो मुख्य अंतर हैं। पहला, पतंगे रात को जबकि तितलियां दिन में सक्रिय होती हैं। दूसरा, पतंगे अपने पांव पीठ पर फोल्ड कर सकते हैं जबकि तितलियों के पांव सीधे रहते हैं। तो गुलाबी सुंडी के बारे में बात करते हैं। दक्षिण भारत में बीटी कपास पर गुलाबी सुंडी का प्रकोप 2014-15 में देखा गया, परंतु उत्तर भारत में इसके आक्रमण की शुरुआत सन 2019 में हुई। हरियाणा में वर्ष 2021 में इसने जींद, हिसार, फतेहाबाद व साथ लगते जिलों में काफी नुकसान किया। गुलाबी सुंडी के पुनः प्रकोप के संभावित कारण ये है, एक तो यह है कि कीट में बीटी जीन के विरुद्ध रोधक शक्ति का आ जाना, दूसरा बीज में बीटी जीन ना होना, तीसरा हो सकता है कि अन्य क्षेत्रों से बीटी जीन रोधक कीटों का हरियाणा या उत्तर भारत में प्रवेश हो गया हो। अतः सफल रोकथाम के लिए कीट के जीवन चक्र को जानना बहुत ही जरूरी है। आओ देखते हैं किस तरह विभिन्न अवस्थाओं की पहचान करते हैं। गुलाबी सुंडी का पतंगा देखिए इस प्रकार का होता है। इसके अगले पंख भूरे अथवा स्लेटी रंग के होते हैं जिस पर गहरे धब्बे होते हैं। ये देखिए गुलाबी सुंडी का पतंगा।
ये pupa में से निकला हुआ है, ये साथ में pupa है। और ये किस तरह से दिन में छुपने की कोशिश करते हैं, ये देखिए पतंगा उड़ के पिछले पंखों के किनारों पर घने रोए होते हैं। ये देखिए लंबे लंबे बाल पिछले पंखों पर। कीट की दूसरी अवस्था है अंडा। अंडा मादा पौधों की चोटियों पर मौजूद नन्ही पत्तियों व कोमल तनों पर देती है। ये देखिए बीटी कपास पर गुलाबी सुंडी के अंडे, ये अलग अलग भागों पे आप देख सकते हैं ये कैसे छुपा कर अंडे दिए हैं। कुछ अंडे इसमें पुराने लगते हैं जो हल्के नारंगी रंग के हो गए हैं। ये बिल्कुल ताज़ा अंडे हैं और जो मोतियों की तरह सफ़ेद होते हैं। बाद में अंडों का रंग नारंगी अथवा भूरा तथा सतह किशमिश की तरह सिकुड़ी सी हो जाती है। एक मादा औसतन 125 अंडे देती है। कीट की तीसरी अवस्था larva यानी सुंडी। छोटी अवस्था की सुंडी सफ़ेद अथवा हल्के पीले रंग की होती है और जिसका जो सिर है वो गहरे भूरे रंग का होता है। ये देखिए अंडे में से निकली हुई सुंडी, ये बिल्कुल छोटी सुंडी है, नंगी आंख से कई बार दिखाई नहीं देती। ये किस प्रकार ताज़ा निकली सुंडी पत्ते पर घूम रही है, ये देखिए बहुत ही महीन बारीक सुंडी पत्ते पर चल रही है। सुंडी के प्रकोप के लक्षण, अंडों में से औसतन पाँच दिन के बाद सुंडियाँ निकलती हैं, जिनका जीवन काल तेरह दिन के आसपास होता है और ये जो भी फलीय भाग हैं उनको खाती है। इनकी पहचान ये है कि जो स्वस्थ कलियां हैं उन पे तीन हरी पत्तियां साथ लगी होती हैं, लेकिन जो सुंडी द्वारा ग्रसित डोडी या बोकी है उसमें ये पत्तियां दूर हट जाती हैं। इसको कहते हैं फ्लेयर अप सिम्टम्स। ऐसे डोडी वगैरह में सुराख हो जाता है और नीचे गिर जाते हैं। देखिए कैसे डोडी पे सुराख है ये, और ये उसका एक्सक्रीटा दिख रहा है। इसी तरह सुंडी फूलों को भी हानि पहुंचाती है। जब सुंडियाँ कलियों में घुसती हैं तो अंदर ही पंखुड़ियों के एक सिरे को जोड़ लेती हैं, जिससे फूल ठीक तरह से नहीं खिल पाते तथा फिर किनोमा बन जाते हैं। ऐसे फूलों से प्राय टिंडे नहीं बनते। ये देखिए फिर किनोमा फूल, ये पहचान है कि इसमें गुलाबी सुंडी है। इसको इंग्लिश में रोजेटेड फ्लावर कहते हैं। जब ऐसे फूलों को खोल कर देखा जाता है तो उसमें प्राय सुंडी मिलती है जो फूल के नर और मादा भाग को खाती है, तो, तो तथा ऐसे फूलों से टिंडे नहीं बनते। बड़ी अवस्था की सुंडी हल्के गुलाबी रंग की होती है और उसके शरीर पर गहरे गुलाबी रंग के छल्ले से होते हैं। ये देखिए बड़ी सुंडी, और ये टिंडे में से निकलते हुए
अगला दिन भाग गया।
और ये जमीन पर गिर गई।
टिंडे बनने पर सुंडियाँ टिंडों को खाना अधिक पसंद करती हैं। सुंडी जब टिंडे में घुसती है तो रुई तथा बीज दोनों को नष्ट करती है। प्रकोपित टिंडे या तो खिलते ही नहीं या आंशिक रूप से ही खिलते हैं। अध खिले टिंडों में काफ़ी रुई व बीज खराब हो जाते हैं। ये देखिए, इस सुंडी ने कैसे अंदर बन रहे बिनौले बीज को नष्ट कर दिया है, रुई भी नष्ट कर दी है। और ये जो ऐसे प्रकोपित टिंडे होते हैं वो खिलते नहीं पूरी तरह से। ये देखिए, ये सब टिंडे गुलाबी सुंडी से प्रकोपित हैं,
कल दवाई लगनी है। उसी टाइम गया था मैं।
जिनमें देखिए कितना भारी नुकसान हुआ है।
नहीं रहा।
ये देखिए, ऐसे टिंडों को चुनने में, कपास चुनने में भी दिक्कत आती है और बहुत नुकसान होता है। गुलाबी सुंडी दो बीजों को अंदर से खोखला कर उन्हें जोड़ लेती है। ऐसे जुड़े बीजों में सुंडियां सुषुप्त अवस्था में छह से आठ महीने पड़ी रहती हैं, यानी कि अब की सुंडी अंदर गई हुई वो जुलाई में मैक्सिमम निकलेंगी। जुड़े बीजों में बहुत सी कपास फंसकर पौधों पर ही छूट जाती है, जैसे मैंने बताया। तो ये सर्दियां काटने के लिए बिनौलों में, खोखले के बिनौलों में सुषुप्त अवस्था में छः से आठ महीने तक पड़ी रहती हैं। थोड़ी बहुत सुंडी अप्रैल में निकलेगी, लेकिन ज़्यादा इसका निकलने का समय है मध्य जुलाई। सुंडी बिनौलों को काफ़ी हानि पहुंचाती है। देखिए, ऊपर सुंडी ग्रसित बिनौले हैं जो बिल्कुल नष्ट हो गए हैं, नीचे स्वस्थ बिनौले हैं। कीट की चौथी अवस्था है pupa. दो सप्ताह की larva अवस्था के बाद सुंडी pupa में तब्दील हो जाती है। इसके लिए सुंडी प्राय खोखले की बीजों का प्रयोग करती है या फिर टिंडे में अन्य स्थान पर जगह बनाकर pupa बना लेती है। कभी कभी सुंडी जमीन पर पड़े कचरे में भी pupa बना लेती है। ये देखिए, एक pupa बन गया और दूसरा larva pupa बनने की तैयारी में है। ये देखो, बीज के अंदर pupa इस तरह से बनते हैं। ये पौधे पर pupa बीज के अंदर बना हुआ। Pupa काल पूरा कर आठ दिन के बाद पतंगा बाहर निकल आता है और पतंगे फिर से एक नई पीढ़ी की शुरुआत करते हैं। ये देखिए, pupa में से निकली हुई ये गुलाबी सुंडी का पतंगा और दिन में छुपने की कोशिश करता है। ये देखिए, दरवाजे के नीचे चला गया। इसी प्रकार दूसरा पतंगा, ये देखिए, ये भी छुपने की कोशिश करेगा बड़ी चतुराई से। ये देखिए, पीछे आके छुप गया। धन्यवाद। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक व शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।